नमस्कार दोस्तों, मैं रविरंजन और आप सभी का स्वागत है Victory Mentorship यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज हम डिस्कस करेंगे ट्वेल्थ के बाद यूपीएससी की तैयारी कैसे करें। आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि ट्वेल्थ के बाद आपको तैयारी कैसे करनी है, तैयारी के साथ साथ आपको कौन सा सब्जेक्ट लेना चाहिए बीए में या बीएससी करना चाहिए या प्लान बी आपको तैयार रखना चाहिए। साथ ही साथ आपको बुक के में एडवांस बुक पढ़ना चाहिए या नहीं पढ़ना चाहिए, एडवांस के साथ साथ जो है एनसीईआरटी पढ़ना चाहिए या नहीं पढ़ना चाहिए। इन सभी बातों को मैं आपके साथ डिस्कस करूँगा और साथ ही साथ बताऊँगा कि आपके लिए इंपॉर्टेंट बुक कौन-कौन सी है, कौन सा न्यूज़पेपर आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। तो इस वीडियो को आप पूरा देखें और साथ ही साथ आप Victory Mentorship यूट्यूब चैनल को लाइक कमेंट सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए तो आज की इस क्लास को स्टार्ट करते हैं, इस सेशन को स्टार्ट करते हैं जो कि आप सभी के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले आप सभी को मैं बता दूँ कि यूपीएससी के बारे में, ठीक है, कि आखिरकार यूपीएससी होता क्या है। यानी कि यूपीएससी मतलब यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन। इस कमीशन के अंतर्गत आपको जितने भी इंडिया में टॉप लेवल का जो एग्जाम होता है, सबसे बड़ा एग्जाम तो आप सभी को पता होगा सिविल सर्विस एग्जाम, ठीक है। सिविल सर्विस एग्जाम में कई सारे एग्जाम को शामिल किया जाता है, आईएएस, आईपीएस, है ना, आईआरएस, फॉरेस्ट, फॉरेन सर्विस, इन सभी एग्जाम को इसमें इंक्लूड किया जाता है। इसी एग्जाम के बारे में आज जो है हम आप सभी के साथ जो है डिस्कस करने वाले हैं, जिसमें हम सबसे पहले बताएँगे कि ट्वेल्थ के बाद आपको कौन-कौन सी स्ट्रेटेजी को अपनाना चाहिए और क्या इंपॉर्टेंट है। साथ-साथ मैं यूपीएससी का सिलेबस भी आपके साथ डिस्कस करूँगा, ठीक है। तो चलिए, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा कि ट्वेल्थ के पढ़ाई के बाद आपको कैसे डिसीजन लेना है। अगर आप लोगों ने ट्वेल्थ क्लास में ही सोच लिया कि आपको जो है डीएम, एसडीएम, आईपीएस, डिप्टी एसपी बनना है, तो ट्वेल्थ के बाद आपको कैसे पढ़ाई करनी चाहिए, यानी कि शुरुआत में आपको एनसीईआरटी पढ़नी चाहिए या नहीं पढ़नी चाहिए, ठीक है। सिलेबस को कैसे ध्यान में रखें, तो सबसे पहले मैं बता दूँ कि आपने छह क्लास से लेकर के ट्वेल्थ क्लास तक जो आपने एनसीईआरटी पढ़ी है, ठीक है, उस एनसीईआरटी को एक बार फिर से रिवीजन करने की जरूरत है, है ना। आपने सिक्स क्लास से लेकर के ट्वेल्थ क्लास तक जो भी एनसीईआरटी पढ़ी है, सबसे पहले आप उसको ध्यान में रखिएगा। साथ ही साथ आपको इसमें डिसीजन ये लेना है कि आपको तीन साल तक पढ़ाई कैसे करनी है। प्लान में आपको ध्यान में ये भी रखना है कि तीन साल तक आपको पढ़ाई कैसे करनी है। यानी कि मान लीजिए कि आपने ट्वेल्थ क्लास पास किया, ट्वेल्थ क्लास पास होने के बाद आपके मन में कई सारे थॉट्स आते, कई सारे सवाल आते कि यूपीएससी के एग्जाम की तैयारी करें या फिर मेडिकल की तैयारी करें या फिर कोई ऐसा एग्जाम की तैयारी करें जिसमें हमारा सिलेक्शन जल्दी हो। तो मैं बता दूँ कि अगर आपको टॉप इंडिया के एग्जाम की तैयारी करनी है, वो एग्जाम आपका यूपीएससी है। और यूपीएससी में तैयारी के लिए, है ना, यूपीएससी में तैयारी के लिए आपको चाहिए कम से कम तीन साल। इस तीन साल में मैं क्यों बता रहा हूँ ट्वेल्थ के बाद तैयारी के लिए, अगर आप तीन साल अच्छे से तैयारी कर लेते हैं ट्वेल्थ के बाद तो आपका एग्जाम जो है फर्स्ट अटेम्प्ट में क्वालिफाई हो जाएगा। कैसे, वो सारी चीजें मैं बताऊंगा। सबसे पहले क्या होता है, बेसिक कंप्लीट करने के लिए हमें पढ़ना होता है एनसीईआरटी। एनसीईआरटी यानी कि हमने एनसीईआरटी उठाया सिक्स क्लास का, सिक्स क्लास का एनसीईआरटी उठाया। मान लीजिए कि सिक्स क्लास की हमने एनसीईआरटी उठाई हिस्ट्री की, ठीक है, हिस्ट्री की हमने एनसीईआरटी उठाई। साथ ही साथ आपको स्टार्ट करना है, जैसे सिक्स क्लास की एनसीईआरटी उठाई आपने, सिक्स के बाद आप उठाइए एनसीईआरटी सेवन्थ क्लास की, हिस्ट्री की ही होनी चाहिए। और जैसे आपने सिक्स सेवन एट और ट्वेल्थ क्लास तक आप एनसीईआरटी को पहले कवर करिए, ट्वेल्थ क्लास तक आप जो है हिस्ट्री एनसीईआरटी आपने पढ़ा। इससे क्या फायदा मिलेगा कि जो आपने हिस्ट्री की बुक सिक्स से लेकर के ट्वेल्थ क्लास तक पढ़ी है, एक आपने क्रम में पढ़ी है, इससे ये पता चलेगा कि आपने रिपीटेड क्या पढ़ा है। जो चीजें आपने रिपीटेड पढ़ी हो उसको आप क्या करिए, मार्क करिए। उसको आप जो है मार्क करके वहां पे रिपीट हो रहा है तो लिख दीजिए रिपीट, और रिपीट करने के बाद उसको हटा दीजिए। इससे क्या होगा कि आपका जो समय एक्स्ट्रा जो जाएगा वो समय आपका कीमती टाइम यहाँ पे बच जाएगा। साथ ही साथ अदर सब्जेक्ट का आप एनसीईआरटी स्टार्ट करिए, और ये जब आप डिसीजन ले लेते हैं कि आपको जो फाइनली सिलेक्शन लेना है कहीं ना कहीं, तो आपको एनसीईआरटी तो अपने बेसिक को, बेसिक कॉन्सेप्ट को क्लियर करने के लिए जरूरी है पढ़ना, ठीक है। तो एनसीईआरटी को ध्यान में रखिएगा सबसे पहले, ठीक है। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर लें, एनसीईआरटी बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। एनसीईआरटी के साथ साथ आपका जो है कॉन्सेप्ट आपका पूरा क्लियर हो जाएगा। साथ ही साथ अगर आप सिविल सेवा परीक्षा की तैयारी करते हैं तो आपको जो है पूरा का पूरा सिलेबस आपको मालूम होना चाहिए। मैं सिलेबस भी आपको बताऊंगा, सिलेबस के साथ साथ आपको ये भी बताऊंगा कि कैसे तैयारी करना है, कैसे करंट अफेयर के मुद्दों को तैयार करना है, इसको भी आप लोग ध्यान से सुनिएगा। साथ ही साथ जो कैंडिडेट है ना ग्रेजुएशन में हैं या ग्रेजुएशन क्वालिफाई कर चुके हैं, पास कर चुके हैं, उनके लिए भी ये स्ट्रेटजी आप सभी के काम आएगी, ठीक है। इस एग्जाम को हम कह सकते हैं कि 24 में जो बच्चा एग्जाम की तैयारी करना चाहता है वो अभी से एग्जाम में अच्छे तरीके से लग जाए, क्योंकि जो अगला एग्जाम होगा मई में एग्जाम होगा, तो मई के लिए अभी जो है लगभग, है ना, काफी टाइम बचा हुआ है, ठीक है, सात आठ महीने का टाइम की गैपिंग आपको जो है यहाँ पे मिल जाएगा। आठ मंथ में आप जो है प्री प्लस मेंस की भी तैयारी अच्छे तरीके से आप कर सकते हैं, जो ग्रेजुएशन में पास हो गए उनके लिए। लेकिन जो ट्वेल्थ क्लास का बच्चा है उसके लिए थोड़ा सा टाइम चाहिए होता है कि उसको बेसिक भी मालूम हो और एडवांस भी मालूम हो और साथ ही साथ कुछ एक्स्ट्रा जो है लेखन कार्य वो भी मालूम हो, ठीक है। साथ ही साथ यहाँ पे एक विषय में परीक्षा के लिए जो है मेंस के लिए आपका जो ऑप्शनल सब्जेक्ट है उसके लिए भी यहाँ पे आपको बेनिफिट सब्जेक्ट के रूप में देखना पड़ता है, है ना। आप लोगों को सारी चीजों को मालूम है कि यूपीएससी में जो एग्जाम पैटर्न है ये सारी चीजों को मैं आगे चल करके बताऊँगा भी, तो उसको भी आप लोगों को थोड़ा सा ध्यान में रखना होगा, ठीक है। अब देखिए हम बात करते हैं कि करंट अफेयर के जो मुद्दे हैं, इशू हैं, उसको हम कैसे तैयार करें। तो उसके लिए आप सभी न्यूज़पेपर भी पढ़ते होंगे, द हिंदू है, दैनिक जागरण है, जनसत्ता है। तो उनमें से क्या करना है आपको कि एवरी डे डेली आपको क्या करना है, समाचार पत्रों का अध्ययन करना है और उसमें से कुछ की पॉइंट को आपको बाहर निकालना है। की पॉइंट में आपका मान लीजिए, है ना, एक आपका हो जाता है पॉलिटिक्स वाला पार्ट, ठीक है, पॉलिटिक्स वाला जो है पार्ट्स है, और फिर आपका जो है पॉलिटिक्स के साथ साथ जो इकोनॉमिक्स वाला पार्ट है उसको आप थोड़ा सा देखिएगा, और इसमें इंटरनेशनल रिलेशन वाला पार्ट है उसको ध्यान में रखना है न्यूज़पेपर में, और साथ ही साथ आपको ध्यान में रखना है एडिटोरियल का पार्ट, ठीक है, एडिटोरियल का पार्ट आपको ध्यान में रखना है। न्यूज़पेपर में आपको टोटल जो है आ, मतलब 18 पेज 19 पेज जो आते हैं उसमें से आपको ज्यादा से ज्यादा 6 से 7 पेज पर आपको जो है ध्यान देना है, 6 से 7 पेज पर आपको ध्यान देना है, ठीक है। 6-7 पेज में एक आपका पॉलिटिक्स, इकोनॉमिक और इंटरनेशनल रिलेशन और एडिटोरियल और स्पोर्ट्स का एक आप उसको ले लीजिए, ठीक है, स्पोर्ट्स वाला पेज। टोटल ये 6-7 पेज को आपको अच्छे तरीके से कवर अप करना है और उसका आपको जो है की पॉइंट बनाना है। ज्यादा बड़ा या जो है शॉर्ट में एक तरीके से यहाँ पे नोट्स आपको बनाने की नीड है ताकि आप एग्जाम के टाइम पे उसको जो है तैयार कर सके, ठीक है। कम से कम यूपीएससी में एग्जाम जो है मान के चलिए कि आपको जो है 17 से 18 महीने का करंट अफेयर आ जाता है, कभी-कभी 2 साल का भी करंट अफेयर पूछ लिए, पूछ लेता है, तो इसको आप ध्यान में रखिएगा और लगभग 17-18 महीने का जो है करंट अफेयर आप तैयार कर सकते हैं। इसमें आप द हिंदू न्यूज़पेपर के अलावा आप क्या कर सकते हैं, तो आप वेबसाइट का यूज कर सकते हैं, पीआईबी हो गया, पीआईबी के साथ साथ आप जितने भी मंत्रालय हैं, आप उन मंत्रालय का भी जो है यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि आपका एजुकेशन मिनिस्ट्री हो गया, शिक्षा मंत्रालय हो गया। शिक्षा मंत्रालय के साथ साथ आपका बजट के लिए जो वेबसाइट यूज़ किया जाता है आप उसका यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। साथ ही साथ आप बजट के साथ साथ आप जो है, है ना, आप पीटीआई न्यूज का यूज कर सकते हैं। इन सारे न्यूज़पेपर को भी आप फॉलो कर सकते हैं। बीबीसी न्यूज हो गया, डीडी न्यूज हो गया, और लोकसभा और राज्यसभा, ये सारी चीजें आपके जो है एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट होता है। ये आप अगर आप इससे भी करंट अफेयर को प्रिपेयर कर सकते हैं। साथ ही साथ आपको कुछ बातों को और भी ध्यान रखना पड़ेगा। स्ट्रेटेजी के साथ साथ आपको कुछ बातों को और भी ध्यान में रखना पड़ेगा कि स्टडी करते टाइम किन किन बातों को ध्यान रखना है, या हमें सब्जेक्ट को चयन करना है, कैसे पढ़ना है। तो उसमें क्या है, जिस विषय में आपको इंटरेस्ट हो, मान लीजिए कि आपको इंटरेस्ट है पॉलिटी में, ठीक है, आपको इंटरेस्ट है हिंदी में, आपको इंटरेस्ट है हिस्ट्री में, ज्योग्राफी में, तो आप अपने इंटरेस्ट के हिसाब से, है ना, आप अपने इंटरेस्ट के हिसाब से जो है अभी से ट्वेल्थ पास किया और ट्वेल्थ के बाद ही आप अपने इंटरेस्ट के हिसाब से ऑप्शनल विषय को तैयार करें। आप में से कई लोग कह रहे होंगे सर मुझे तो हिंदी पसंद है, तो आप जो है ट्वेल्थ के बाद जो है हिंदी पर फोकस रखिए। ट्वेल्थ के बाद जो है आप हिंदी पर फोकस रखिए। मान लीजिए कि आपको हिस्ट्री में काफी रुचि है, यूपीएससी का सिलेबस आप देखिए और उसी हिसाब से आप उसको जो है अच्छे तरीके से तैयार करिए। मान लीजिए कि आपको पॉलिटी में काफी इंटरेस्ट है, तो आप जो है पॉलिटी के साथ साथ जो है आप है ना इंडियन पॉलिटी और है ना इसको आप इसको जो है तैयार कर सकते हैं। इंडियन पॉलिटी को इसको भी आप तैयार कर सकते हैं, हिस्ट्री ज्योग्राफी। तो यानी कि आपको सबसे पहले आपका इंटरेस्ट मालूम होना चाहिए। जब आप अच्छे तरीके से पढ़ेंगे तो आपको आपका इंटरेस्ट मालूम होगा, ठीक है। अपनी रुचि के हिसाब से विषयों का चयन करेंगे, आपको बहुत ज्यादा आपको यहाँ पे बेनिफिट मिलेगा। सिविल सेवा परीक्षा का बहुत बड़ा होने के कारण जो है पूरे साल अध्ययन करना है ना पड़ता है, आपको टाइमली आपको रूटीन बनाना पड़ेगा। मान लीजिए कि आप में से कई सारे बच्चों ने देखा होगा यूट्यूब पर, दुनियादारी सब जगह पे देखा होगा कि कई लोग कहते हैं कि यूपीएससी की तैयारी करने के लिए हमें 24 आवर में से 17 से 18 घंटे हमें स्टडी करना चाहिए। अगर आप में से कई लोग तो ट्वेल्थ पास करेंगे, आप लोग तो वैसे ही डर जाएँगे कि अरे भाई हम 17 से 18 घंटे पढ़ाई कैसे कर पाएँगे। ट्वेल्थ में जब हम लोग थे तो 7-8 घंटे पढ़ाई करते थे और ट्वेल्थ हम पास हो गए। कई लोग तो 5-6 घंटे पढ़ते थे और पास हो गए। तो अगर आप ट्वेल्थ के बाद इस तैयारी को करना चाहते हैं तो आप एवरीडे, एवरीडे आप जो है 7 से 8 घंटे, सेवन टू एट आवर आपको पर डे स्टडी पे फोकस देना पड़ेगा। और यही सेवन टू एट आवर आप अगर कंटिन्यू दो से तीन साल तक स्टडी, टू से थ्री ईयर आप स्टडी कंटिन्यू करते हैं तो आपको यूपीएससी एग्जाम को क्वालिफाई करने से कोई भी रोक नहीं पाएगा। बस दो से तीन, है ना, बस आपको दो से तीन साल तक इस स्टडी को कंटिन्यूटी के साथ बनाए रखना है, ठीक है। इसमें किसी भी प्रकार की कोई समस्या या कोई बाधा नहीं आनी चाहिए कि आज मेरे बाबू का बर्थडे है, आज मेरे भैया का बर्थडे है, आज दिवाली है, आज होली है, इसमें किसी भी प्रकार की कोई छुट्टी नहीं आनी चाहिए। कंटिन्यू आप जो है फेस्टिवल मनाइए, लेकिन आप जो है सेवन टू एट आवर आप कंटिन्यू इसमें जो है पढ़ाई करिए। अगर आप कंटिन्यू करेंगे तो आपके लिए बहुत ही सफलता के जो चांस है यहाँ पे आपको बढ़ जाएगा। साथ ही साथ आप किसी भी एग्जाम की तैयारी करें, उसमें आपको एक जगह पे बैठ करके एग्जाम की तैयारी करने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। माइंड को एक जगह पे रखना, एक रख रखना है, कंटिन्यू रखना है एक जगह पे। अगर आप ट्वेल्थ के बाद हैं तो आपका माइंड बहुत जगह पे भागेगा, आपका लगेगा कि यार यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, अगर सक्सेस नहीं हुए तब क्या होगा हमारा, हम क्यों ना एसएससी की तैयारी कर ले, क्यों ना एनडीए और सीडीएस की तैयारी कर ले। तो आपने अगर रिस्क लिया है तो इस एग्जाम को आप ही क्वालिफाई कर सकते हैं। हो सकता है कि समाज में इस एग्जाम को लेकर के आपके मन में काफी नकारात्मक बातें भी आपके सामने रखी जाए कि यार इसमें सिलेक्शन रेशियो जो है पॉइंट वन परसेंट है, point two percent, point ten percent है, डराने के लिए। क्योंकि इस एग्जाम को बहुत ही आत्मविश्वास के साथ, है ना, एकता और अनुशासन के साथ जो स्टूडेंट लगा रहता है वो एक दिन सफल जरूर होता है। आप लोगों ने कई सारे आईएएस देखे होंगे, टीना डाबी, टीना डाबी के बारे में आप लोगों ने पढ़ा होगा, है ना, दिव्या तन्वर। तो ये सारे बच्चे जो थे, इन सभी लोगों ने एकता के साथ स्टडी किया, आराम से एकता अनुशासन के साथ बैठ करके कंटिन्यूटी रखी स्टडी में, कोई होली दिवाली नहीं, कोई फेस्टिवल नहीं, कंटिन्यू रखा। तो आपको एक जगह पे इस तैयारी करने के लिए जो है सिविल सेवा परीक्षा निकालने के लिए जरूरी है कि आप तैयारी करिए, लेकिन तन मन धन सभी चीज लगा करके करिए। इस एग्जाम में रट्टा मारने की आवश्यकता बिल्कुल नहीं। आप सभी के समा है ना आसपास भी जो गतिविधियां चल रही है आप उससे भी सीख सकते हैं। और जब आप एग्जाम की तैयारी करते हैं तो आपके एटीट्यूड में उस एग्जाम को देखा जाए, लगना चाहिए कि हाँ आप सिविल सेवा की तैयारी कर रहे हैं। बात करने के तरीके से सलीका, है ना, आईक्यू के थ्रू, इन सभी बातों के थ्रू आपको जो है पता चलना चाहिए। ठीक है, इस एग्जाम में बिल्कुल भी रट्टा नहीं चलता है। जैसे कि आप लोग ट्वेल्थ क्लास में पास आउट हो जाते हैं रट्टा मार करके, बिल्कुल भी नहीं। इस एग्जाम में आपको समझना है, सोचना है। सोचने समझने से इस एग्जाम को जो है आप इजीली क्वालिफाई कर लेंगे। और इस एग्जाम में इंटरलिंक करने की आवश्यकता है। मान लीजिए कि समाज है तो समाज स्टार्ट कैसे होता है, है ना। समाज हम एक आसपास के एरिया से स्टार्ट होगा, एक व्यक्ति से। जब एक व्यक्ति की शादी होगी, परिवार बनेगा, उसका बच्चा होगा, बच्चे के बाद है ना उसका जो है पूरा एरिया एक तरीके से कंटिन्यूटी के साथ बन जाएगा। वही चल करके गांव बनेगा, गांव बनने के बाद है ना आपका पंचायत, पंचायत के बाद डिस्ट्रिक्ट, डिस्ट्रिक्ट स्टेट, एक पूरा राउंड फिगर में एक इंटरलिंक होना जरूरी है। तो इंटरलिंक करेंगे तो आपका जो है बहुत ही अच्छे तरीके से जो है आप सिविल सेवा परीक्षा को, एग्जाम को जो है क्वालिफाई कर देंगे। ठीक है, लेकिन हाँ, नियमित स्टडी करने की जरूरत है आप लोगों को। ठीक है, साथ ही साथ आपके मन में ये भी चलता है कि सिविल सेवा की तैयारी कर रहे हैं पर कितना पढ़ें, तो मैंने पहले ही बताया था कि 17-18 घंटे पढ़ने की जरूरत नहीं है। अगर आप ट्वेल्थ क्लास से पास होकर के जा रहे हैं तो आप एवरीडे कंटिन्यूटी के साथ अगर पढ़ेंगे तो आप जो है इस एग्जाम को क्वालिफाई करने के लिए, ठीक है, 7 से 8 घंटे पर ये एग्जाम, इस एग्जाम को क्वालिफाई करने के लिए 7 से 8 घंटे ये कंटिन्यू जो है आपको यहाँ पे 2 से 3 साल तक, अगर आप ट्वेल्थ के बाद इस एग्जाम को दे रहे हैं तो 2 से 3 साल तक आप कंटिन्यू पढ़िए। यानी कि 2 से 3 साल, मेरा कहने का मतलब ये है कि ट्वेल्थ के बाद आप में से कई लोग होंगे बीए फर्स्ट ईयर में, BA first year, BSc, BCom जो भी है ना, ग्रेजुएशन फर्स्ट ईयर में, तो फर्स्ट ईयर वाला बच्चा 2 साल इसमें दे दे। ठीक है, सेकंड ईयर का अगर स्टूडेंट है तो इसको, ठीक है, इसमें आप 2 साल भी लगा सकते हैं, क्योंकि ट्वेल्थ की रिजल्ट के बाद ही आप इस एग्जाम को तैयार करते हैं, तो इतना टाइम तो लग ही जाता है। तो कहने का मतलब है आप कंटिन्यूटी के साथ पढ़ेंगे तो ये एग्जाम आपका तैयार हो जाएगा। ठीक है, और कई बच्चे जो है ट्वेल्थ के बाद जॉब भी करते हैं, तो जॉब वाला जो है ज्यादा टाइम दे नहीं पाएगा, तो उसके लिए क्या है, रोजाना पढ़ाई छह से, है ना, 6 घंटे कम से कम हर दिन करे तो काफी आपका जो है बेनिफिट रहेगा आप सभी के लिए। साथ ही साथ अपने आप को डेवलप करने के लिए, है ना, अपने आप को डेवलप करने के लिए और मोटिवेशनल के लिए, ठीक है, मोटिवेशनल खुद से आता है, है ना। मोटिवेशनल के लिए आप अच्छे अच्छे राइटर की बुक पढ़ें, है ना, या एपीजे अब्दुल कलाम हो गया, स्वामी विवेकानंद हो गया, चाणक्य हो गया, इन सभी की अगर बुक पढ़ेंगे आप लोग तो खुद से एक विचार आपको समझ में आएगा कि इन लोगों ने अपने लाइफ में कितना स्ट्रगल किया है और अपने आप को कैसे शांत और अपने आप को सफलता अपने जीवन में जो है इन्होंने प्राप्त किया है। तो ये सारी चीजें आपको यहाँ पे समझ में आएँगी। और यूपीएससी के एग्जाम में सबसे महत्वपूर्ण बातें क्या है ट्वेल्थ के बाद, कि आपको यूपीएससी एग्जाम में लिखने की शैली डेवलप होनी चाहिए, क्योंकि आपको भी पता है कि यूपीएससी में प्री के बाद मेंस भी लिखना होता है और मेंस में लगभग आपको जो है 250 शब्द पर क्वेश्चन लिखना पड़ता है। मान के चलिए कि 2500 से 3000 शब्द एक एग्जाम में आपको लिखना पड़ेगा, ठीक है, 4000 शब्द तक भी है, ठीक है, अलग-अलग पैटर्न के थ्रू, ठीक है। तो पढ़ाई के साथ जो है आपको लेखन शैली का भी यहाँ पे आपको डेवलप करने की आवश्यकता है, यानी कि प्री के बाद आप जब मेंस लिखेंगे वो आप इसकी तैयारी पहले से ही कर लें, पहले से की पॉइंट स्टार्ट करें। मान लीजिए कि कोई आपकी आ, कोई करंट अफेयर का मुद्दा है, मान लीजिए कि एशियन गेम हुआ, ठीक है, एशियन गेम हुआ आपका, एशियन खेल, तो आप एशियन खेल के बारे में कुछ पॉइंट को डेवलप करें। इसकी सबसे पहले पृष्ठभूमि को तैयार करें, ठीक है, भूमिका हम जिसको कहते हैं, ठीक है, भूमिका के साथ साथ आप एशियन गेम के बारे में, ठीक है, बताएँ कि एशिया गेम, एशियन गेम क्या है, इसके आप जो है कम से कम 3 से 4 पॉइंट आप इसको नोट करें। फाइनली भारत की क्या भूमिका रही है इसमें, क्योंकि भारत भी इस गेम में पार्टिसिपेट कर रहा है, भारत की भूमिका क्या रही है, ठीक है, भारत की क्या भूमिका रही है, कितने मेडल जीते हैं, हमारे प्लेयर की क्या रोल रहा है इसमें, और साथ ही साथ इसमें निष्कर्ष, निष्कर्ष में आप क्या लिख सकते हैं इसमें, क्या महिलाओं ने खेल में पार्टिसिपेट किया, जीती तो कैसे जीती, और क्या महिलाओं के साथ भी इसमें हम इसको जोड़ के लिख सकते हैं कि पार्टिसिपेट में भूमिका पहले के मुकाबले अब ज्यादा हो रही है और ज्यादा इसमें जो है इनका, है ना, ज्यादा ही इनका जो है रोल देखने को मिल रहा है, महिलाओं का सशक्तिकरण यहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो इन सारे मुद्दों को आप यहाँ पे एड ऑन कर सकते हैं एशियन खेल के साथ, क्योंकि आपके एग्जाम में, है ना, इंटरलिंक करके कोई भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। ठीक है, आप सोच रहे होंगे कि एशियन गेम में कैसे पूछ सकता है कि महिलाओं के बारे में, बिल्कुल पूछ सकता है, कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट तो आप एड ऑन कर ही सकते हैं। ठीक है, साथ ही साथ मैंने आपको बताया था कि किसी भी टॉपिक पर आप जो है लिखने का प्रयास करें, 250 शब्द आपको लिखना है। ठीक है, हो सकता है कि शुरू शुरू में आप लिखना शुरू करें तो ये शब्द आपके जो है 500 में कन्वर्ट हो, ये वर्ड्स जो है 500 में कन्वर्ट हो, ठीक है। लेकिन आप लिखने से है ना, जब आप लिखना शुरू करेंगे तो जितना आप लिखेंगे उतना आपका जो शब्द की सीमा है 250, आप इसमें इजीली अपने आप को कन्वर्ट कर पाएंगे। 500 से आप अच्छा लिखना शुरू करेंगे तो फिर 400 पे आएगा, फिर धीरे धीरे ये शब्द जो है 250 से लेकर के 300 शब्द में कन्वर्ट आप कर पाएंगे। जितना आप लिखेंगे, जितना आप कोशिश करेंगे, लेखन शैली में सुधार आएगी। और कोशिश ये भी करिएगा कि व्याकरण में किसी भी प्रकार की कोई गलती ना हो, क्योंकि आप सिविल सेवा परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं और सिविल सेवा परीक्षा में अगर कोई भी व्याकरण में कोई भी त्रुटि पाई जाती है तो वो ठीक नहीं होता है, उसमें आपके जो नेगेटिव इंप्रेशन जाता है, तो उसको भी आप लोग जो है ध्यान में रखिएगा। साथ ही साथ मैं बता दूं कि अब यूपीएससी में कौन-कौन से सिलेबस है, प्री में क्या पूछा जाता है, मेंस में क्या पूछा जाता है और क्या पैटर्न है एग्जाम का, थोड़ा सा बता देता हूं, उसको आप ध्यान से देखिएगा कितने एग्जाम का होता है। तो मैंने आपको शुरू में ही बताया था कि यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन जो है हमारा एग्जाम कंडक्ट करवाता है, ठीक है। इसमें कई सारे एग्जाम एनडीए और सीडीएस जैसे एग्जाम जो है यूपीएससी कंडक्ट करवाता है। एनडीए हो गया, सीडीएस, सीपीएफ, असिस्टेंट कमांडेंट वगैरह, ये सारे एग्जाम यहाँ पे यूपीएससी कंडक्ट करवाता है। साथ ही साथ आप में से कई लोग कहते हैं कि हम तो आईएएस की एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो वो चीजें गलत हो जाती हैं। यूपीएससी जो एग्जाम कंडक्ट करवाता है उसका नाम होता है सिविल सर्विस एग्जाम। आप सभी लोग जो है सिविल सर्विस एग्जाम की तैयारी करते हैं, ना कि आईएएस की। आईएएस क्या होता है? ये सर्विस होता है, सर्विस सिविल सर्विस एग्जाम के अंतर्गत आता है। IAS, IPS, IFS, IRS, A grade और अदर एग्जाम जो इसमें जो है सर्विस इंक्लूड होती है। मान के चलिए इसमें जो है 24, 25 सर्विस इसमें इंक्लूड होती है। ये आपका यूपीएससी के थ्रू करते हैं और आप सिविल सेवा में जब आप चयन होंगे तो रैंक के आधार पर अगर आपकी रैंक अच्छी होगी तो आपको जो है आईएएस रैंक उससे थोड़ी नॉर्मल होगी, कम होगी तो आईपीएस, और साथ ही साथ आपकी रैंक जैसे जैसे रैंक कम होती जाएगी, है ना, कहने का मतलब आप तो उसमें जो है आपका चॉइसेस जो है घटते जाएंगे, ठीक है। ये सारी चीजें जो है, ये सारी चीजें आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। अब हम यूपीएससी सीएससी का, आईएएस का, मेंस का पैटर्न आपके साथ डिस्कस कर रहे हैं। उससे पहले मैं आपको कुछ जो है, हम्म, कुछ प्री का बता दूं ताकि आपको जो है समझ में आ जाए।
प्री का बता दूं, उसके बाद में मेंस का आ जाऊंगा थोड़ा स्लाइड, ठीक है। तो इसमें क्या है, प्री एग्जाम, ठीक है, टाइप ऑफ एग्जाम, इस पे ध्यान दीजिएगा, ठीक है, टाइप ऑफ एग्जाम। तो सबसे पहले इसमें थ्री टाइप्स एग्जाम होते हैं, थ्री लेवल्स होते हैं। तो थ्री लेवल्स में आपका pre exam, first of all pre exam होता है। प्री के बाद आपका रिटन एग्जाम होगा जो कि मेंस का होगा, जो कि 1750 में होगा, और साथ ही साथ फिर आएगा इंटरव्यू, जिसको हम पर्सनालिटी टेस्ट भी कहते हैं, जिसको 275 मार्क्स का होता है। अब इसमें क्या होगा, इसमें प्री के एग्जाम में पेपर वन, पेपर टू, प्री के एग्जाम में आपका पेपर वन और पेपर टू सभी को पता है, पेपर वन, पेपर टू। और इसमें क्या है, पेपर वन में आपका जीएस आता है, इसको हम कहते हैं जीएस पेपर वन। इसमें जीएस पेपर वन में इंडियन पॉलिटी हो गया, ज्योग्राफी हो गया, हिस्ट्री हो गया। हिस्ट्री में आपका एशियंट, मॉडर्न, मिडाइवल, ठीक है, साइंस टेक, इन्वायरमेंट, इकोलॉजी और इंटरनेशनल रिलेशन, इकोनॉमिक्स और करंट अफेयर जैसे क्वेश्चन इसमें पेपर वन में पूछे जाते हैं। पेपर वन में करंट अफेयर जैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं और ये आपका टू आवर्स का एग्जाम होता है, ठीक है, टू आवर्स का एग्जाम होता है। और कितने क्वेश्चन, तो हंड्रेड क्वेश्चन इसमें आपके पूछे जाते हैं। नेगेटिव मार्किंग भी होती है वन थर्ड, ठीक है, वन थर्ड आपके नेगेटिव मार्किंग भी होती है, ठीक है। वन थर्ड के नेगेटिव मार्किंग के साथ साथ ये आपका जो है एक क्वेश्चन दो नंबर का होता है, यानी कि ये 200 मार्क्स का ये आपका एग्जाम फाइनली हो जाता है। इसका कट ऑफ प्री का घबराने वाली बात नहीं है, प्री का जो कट ऑफ है प्रत्येक साल का अलग अलग होता है और इसमें जो अभी कट ऑफ जा रहा है 87 से लेकर के मान के चलिए कि प्रत्येक साल का एक पूरा एवरेज निकालें तो 87 से लेकर के मान के चलिए अभी तक जो गया है पिछले दो साल के देखें तो 87 से लेकर के मान के चले कि 92 3 मार्क्स यही रात यही होता है कट ऑफ प्री का, ठीक है। जीएस पेपर वन का बता दिया मैंने। और जीएस पेपर टू में क्या है कि आपको क्वालिफाई करना है, ठीक है। क्वालिफाई इसमें आप 33% मार्क्स ला करके क्वालिफाई कर सकते हैं, जिसमें 27 क्वेश्चन सही होना चाहिए, सड़सठ नंबर आने चाहिए, ठीक है। इसमें क्या है, 80 क्वेश्चन आता है सी सेट जिसे आप लोग कहते हैं, ठीक है। इसमें आपका 80 क्वेश्चन, 80 क्वेश्चन के साथ साथ आपका ये भी 200 मार्क्स का, ठीक है। और साथ ही साथ आपको इसमें ध्यान रखना है सब्जेक्ट है कौन सा, एप्टीट्यूड, रीजनिंग और आपके मैथमेटिक्स ट्वेल्थ क्लास तक आती है, आपका पैसेज है, डिसीजन मेकिंग और मैथ, ये सारी चीजें पेपर टू में आता है, ठीक है। इसमें हिंदी और इंग्लिश दोनों पैसेज इंक्लूड होते हैं, दोनों में से कोई आप एक कर सकते हैं। ये तो मैंने आपको बता दिया प्री का, ठीक है। प्री में क्या होता है, मेंस में आपके टोटल जो है, ठीक है, सब्जेक्ट है वो मैं आपको एक एक करके बताता हूँ, ठीक है। इसमें आपका एसे, जीएस पेपर वन में आपका हिस्ट्री हो गया, Indian heritage, culture, history, geography of the world and society. GS paper two में आपका गवर्नेंस, कॉन्स्टिट्यूशन, पॉलिटी और social justice and IR. GS paper three में आपका टेक्नोलॉजी, इकोनॉमिक्स, विकास और biodiversity, security and disaster management. और जीएस पेपर फोर में आपका जो है आता है एथिक्स, इंटीग्रेटेड एप्टीट्यूड टेस्ट, ये आपका मेंस में आता है। मेंस में टोटल आपके जो है और नाइन सब्जेक्ट होते हैं, ठीक है। इसमें आपका दो ऑप्शनल पेपर आते हैं, ठीक है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि ऑप्शनल पेपर अगर आप ट्वेल्थ क्लास क्वालिफाई पास कर रहे हैं तो ट्वेल्थ के बाद जो है आपका ऑप्शनल के लिए आप पहले से तैयार रखें। हिंदी हो गया, इंग्लिश हो गया, ऑप्शनल सब्जेक्ट भी दिखाऊंगा, चिंता ना करें, ठीक है। ऑप्शनल पेपर दो हो गया और दो पेपर आपका जो है यहाँ पे हो गया लैंग्वेज पेपर। लैंग्वेज पेपर में आपका एक पेपर यानी कि जो भारतीय संविधान में जो 22 भाषा है उसका जो उल्लेख किया गया है उनमें से आप किसी एक लैंग्वेज को चॉइस कर सकते हैं। इंग्लिश पेपर आपका यहाँ पे कंपलसरी होता है, इंग्लिश पेपर आपका यहाँ पे कंपलसरी होता है और इसमें भी इंग्लिश पेपर को क्वालिफाई करने के लिए भी आपको जो है कंपलसरी है पेपर पास करना है, है ना। सड़सठ अड़सठ नंबर ला के इस एग्जाम को क्वालिफाई करना है। और 22 भाषा जो भारतीय संविधान में शामिल है उसमें से आप कोई भी एक लैंग्वेज को चॉइस करते हैं, मान लीजिए हिंदी, मैथिली, कोई एक भाषा को आप यहाँ पे चॉइस कर सकते हैं, ठीक है। और इसी के बिहाफ पर, मेंस के एग्जाम के बिहाफ पर ही आपका है ना इंटरव्यू कॉल आता है। अगर आप इस एग्जाम को, मेंस एग्जाम को क्वालिफाई कर लेंगे, मान लीजिए कि इसमें मेंस में आपका जो है मार्क्स मान के चलिए कि साढ़े पाँच सौ, छः सौ के बीच में आ गया और आप किसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, ठीक है, तो आपका इंटरव्यू कॉल आने के चांसेस होते हैं। जैसे कि पिछले 2022-23 का रिजल्ट आप देखेंगे उसके बिहाफ पे ये सारी चीजें देखी जा सकती है। इसके बाद आपका इंटरव्यू कॉल है, तो इसमें क्या है, आपका पर्सनालिटी टेस्ट होता है, ठीक है। इसमें आपका जो भी मेंस का सब्जेक्ट है, मेंस के सब्जेक्ट के साथ साथ आपका आ, मेंस के साथ हॉबी क्या है और आपकी एजुकेशन बैकग्राउंड क्या है, कहने का मतलब आपका मेंटलिटी चेक होता है एक तरीके से, कितना आप कॉन्फिडेंस है, कितना आपका प्रेजेंटी रहता है, ठीक है, बोर्ड के सामने। तो ये सारी चीजें हैं और ये 275 मार्क्स का होता है, ठीक है। इसको क्वालिफाई करना भी जरूरी होता है और इन दोनों के बिहाफ पर, मेंस और इंटरव्यू के बिहाफ पर आपका जो है फाइनली, मेंस और इंटरव्यू के बिहाफ पर जो है फाइनली आपका कट ऑफ जारी होता है, जो आपको सिविल सर्विसेज एग्जाम में फाइनली रैंक देता है।
मेंस और इंटरव्यू के बिहाफ पर। इसको आप ध्यान में रखिएगा, ठीक है। जितने आपके अच्छे मार्क्स रहेंगे इतने आपके जो है रैंक अच्छी होगी, ठीक है। चलिए, कुछ पैटर्न मैं आपको बता रहा था, फाइनली मैंने वो बता ही दिया। एक बार मैं फिर से आपको यहाँ पे लैंग्वेज वाला जो पेपर है मैं बता दूं कि लैंग्वेज का आपका, ठीक है, 300 मार्क्स का होता है और इंडियन लैंग्वेज, ठीक है, एक इंग्लिश कंपलसरी है, कोई भी आप लैंग्वेज लैंग्वेज ले सकते हैं, पर इंग्लिश को आपको करना ही पड़ेगा, 300 मार्क्स का होता है, ठीक है, इसको आप ध्यान में रखिएगा, ठीक है। और ऐसे होता है, ऐसे में आपको दो ऐसे लिखने होते हैं, ठीक है, दो ऐसे लिखने होते हैं और 250 मार्क्स का होता है, 3 आवर्स का पेपर होता है, ठीक है। जनरल स्टडी, जनरल स्टडी में आपके चार पेपर होते हैं, मैंने आपको बताया। फर्स्ट ऑफ में आपका हिस्ट्री, ये सारी चीजें, हिस्ट्री वगैरह और ज्योग्राफी, इंडियन सोसाइटी, ठीक है, वर्ल्ड ज्योग्राफी, ये सारे। और पेपर टू में आपका पॉलिटी, कॉन्स्टिट्यूशन, इंटरनेशनल रिलेशन, ये सारी चीजें। और पेपर थ्री में इकोनॉमिक्स, एनवायरनमेंट और डिजास्टर मैनेजमेंट, सिक्योरिटी। और पेपर फोर में आपका एथिक्स। ये आपका जो है एक पेपर 250 मार्क्स का और टोटल ये अंक आपके यहाँ पे हो जाते हैं, ठीक है। टोटल 800 और एक ऐसे मिलाकर के टोटल 1000 मार्क्स हो जाता है यहाँ पे। ऑप्शनल सब्जेक्ट मैंने आपको अभी बता ही दिया था कि इसमें दो ऑप्शनल पेपर होते हैं, एक ऑप्शनल के दो पेपर होते हैं। मान लीजिए कि हिस्ट्री है तो हिस्ट्री के आपके पेपर एक और पेपर दो में कन्वर्ट कर दिया गया, टू पार्ट्स में इसको कन्वर्ट कर दिया, और एक पेपर आपका 250 मार्क्स का और साथ ही साथ ये आपका दोनों पेपर मिलाकर के 500 का हो जाता है। इंटरव्यू आपको 275 मार्क्स का यहाँ पे मैंने बताया है। पेपर जो आपका काउंट होगा, मेरिट जो बनेगा, मैंने आपको बताया कि 1750 और 275 में टोटल 2025 नंबर के साथ यहाँ पे आपका मेरिट बनेगा। तो ये आपका इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इसको मैंने बता दिया आपको। और यहाँ पे कोई डाउट हो तो आप अपने डाउट को बता सकते हैं। ये आपका मैंने पेपर जीएस पेपर वन के बारे में कुछ चीजें बता रखी हैं, उसको ध्यान में रखिएगा। क्या क्या पूछा जाता है पेपर तो मैंने बता ही दिया था कि इंडियन पॉलिटी, ज्योग्राफी, ये सारी चीजें पूछी जाती है। लेकिन जो यूपीएससी का सिलेबस है उसमें क्या क्या पूछा जाता है ये आप इसको समझिएगा, ठीक है। और इसकी तैयारी आप कहाँ से कर सकते हैं, तो इसमें आपका नेशनल और इंटरनेशनल, आप सोचेंगे नेशनल और इंटरनेशनल जो करंट अफेयर की घटनाएं हैं वो करंट अफेयर की घटनाएं कब से कब पूछी जाती हैं। तो इसमें मान के चलिए कि यूपीएससी में मैंने अभी बताया था कुछ देर पहले भी कि इसमें 17 से 18 महीने का करंट अफेयर आप तैयार करके रहिए। यूपीएससी कई बार दो साल पीछे के भी करंट अफेयर को पूछ लेता है।
ठीक है, तो इसको भी आप ध्यान में रखिएगा। और पढ़ने का मैंने बताया करंट अफेयर कहाँ से आप कर सकते हैं। अगर आप इंग्लिश पढ़ना जानते हैं, आता है आपको पढ़ना, तो द हिंदू को आप यूज करिए। द हिंदू के साथ साथ आप यूज कर सकते हैं, अगर इंडियन एक्सप्रेस को आप अगर यूज करें तो बहुत बढ़िया, हिंदू भी बढ़िया है, इंडियन एक्सप्रेस भी बढ़िया है। अगर आप साथ ही साथ हमारे Victory Mentorship प्रोग्राम में भी जो है आपको करंट अफेयर करवाया जाएगा, वो अभी आपको काफी हेल्पफुल रहेगा आप सभी के लिए। ठीक है, साथ ही साथ आप यहाँ पे हिस्ट्री के लिए सेकंड सिलेबस आप देखेंगे तो भारत का इतिहास और इसमें भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन। आप सोच रहे होंगे भारत का इतिहास और भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, तो इसमें काफी सिलेबस का जो है काफी विस्तार है, है ना। ये दो शब्द लिखे हैं, इन दो शब्दों पर आप नहीं जा सकते हैं। अगर भारत का इतिहास जो हुआ है पीछे चल करके, उन सारे इतिहास को यहाँ पे देखना पड़ेगा, चाहे वो आपका एशियंट हो, मिडाइवल हो, मॉडर्न हो, ठीक है। और साथ ही साथ जो भारत में राष्ट्रीय आंदोलन हुए, नेशनल मूवमेंट हुए हैं, वो काफी इंपॉर्टेंट है और नेशनल मूवमेंट से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो उसको भी आप लोग ध्यान में रखिएगा। साथ ही साथ यहाँ पे इंडिया और इंडिया के साथ साथ वर्ल्ड का ज्योग्राफी, इसमें आपका प्राकृतिक के साथ साथ यहाँ पे सामाजिक और आर्थिक भूगोल के बारे में भी काफी इंपॉर्टेंट बातों को यहाँ पे शामिल किया गया है। साथ ही साथ इंडियन पॉलिटी की बात करें, शासन की बात करें, संविधान हो गया, राजनीतिक प्रणाली हो गई, पंचायती राज हो गया, लोकनीति और अधिकारों से संबंधित मुद्दे। अब ये सारे अधिकारों से संबंधित मुद्दे ऐसे मुद्दे होते हैं जो करंट में चल रहे होते हैं, न्यूज में चल रहे होते हैं, ठीक है। जैसे कि आपने दो तीन दिन पहले ही देखा होगा, सेम सेक्स रेशियो का मुद्दा चल रहा था, इस पे कोर्ट का फैसला आया, उस चीजों को आप यहाँ पे पूछा जा सकता है, ठीक है। तो ये ऐसे सारे क्वेश्चन जो है जो करंट में चल रहा होता है उस पर टॉपिक बहुत ही ज्यादा तरीके से पूछा जाता है, तो उसको भी आप लोग ध्यान में रखिएगा। साथ ही साथ यहाँ पे आर्थिक और सामाजिक विकास, जिसमें सतत विकास हो गया, गरीबी, समावेशन, जनसांख्यिकी और सामाजिक क्षेत्र में की गई पहले, है ना, जो जो पहल की गई है गवर्नमेंट की पॉलिसी के अकॉर्डिंग करंट का मुद्दा यहाँ पे ज्यादा पूछे जाने की संभावना रहती है, ठीक है, सामाजिक तौर पे। और साथ ही साथ इन्वायरमेंट में, इन्वायरमेंट एंड इकोलॉजी में आपका इंपॉर्टेंट जो और बेस्ट टॉपिक जो है जैव विविधता, जलवायु परिवर्तन से संबंधित जो मुद्दे होते हैं, ये सारी चीजें यहाँ पे पूछे जाते हैं। और इसमें ज्यादा एक्सपर्ट होने की जरूरत नहीं होती है, ये सारी चीजें करंट के बिहाफ पर ये सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इसीलिए कहते हैं कि आपका बेसिक अगर कॉन्सेप्ट क्लियर हो एनसीईआरटी के थ्रू, तो आप इन सारी चीजों को इजीली आप इसको कवर कर सकते हैं। और साथ ही साथ यहाँ पे जनरल साइंस, ठीक है, जनरल साइंस के साथ साथ इंपॉर्टेंट ये है कि आपको साइंस टेक भी मालूम होना चाहिए, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं और कुछ बातों को देख लेते हैं, कुछ पेपर को और देख लेते हैं। पेपर टू, क्योंकि अधिकतर रियलिटी यही है कि हम लोगों को पता है कि हमें मैथ आता है, हमें रीजनिंग आता है, पर सच्चाई यही है कि यूपीएससी एग्ज़ाम में हम सभी से, है ना, सी सेट में फेल हो जाते हैं। दिक्कत यही है, सी सेट में 27 क्वेश्चन भी हम 80 क्वेश्चन में से 27 क्वेश्चन भी हम सही नहीं कर पाते हैं। एक खास तौर पे हिंदी मीडियम के जो बेल्ट है उसमें सबसे ज्यादा प्रॉब्लम आती है, क्योंकि कई लोग आर्ट्स पढ़ के जाते हैं, है ना, कई लोग विदाउट मैथ रहते हैं, रीजनिंग सही नहीं हो पाता है, पैसेज गलत हो जाता है। तो इसकी तैयारी आपको जो है कंटिन्यू रखनी पड़ेगी शुरू से ही। टेंथ लेवल का होता है, पर इसमें आपको जो है काफी अच्छे तरीके से काफी अच्छा स्ट्रेटजी इसके लिए होना चाहिए आपके पास। इसको तैयार करने के लिए आपको क्या करना है कि लास्ट सबसे पहले पीवाईक्यू क्वेश्चन उठाना है। पीवाईक्यू में आपका 2013 से लेकर के 2013 से लेकर के अब 2023 तक का आप पीवाईक्यू उठाएँ और उसको ट्रेंड को देखें। सबसे पहले आपको बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए, मैथ का, रीजनिंग का, ठीक है, बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा आपका, यहाँ पे ये सारी चीजें कवर अप हो जाएँगे। पीवाईक्यू पहले उठाएँ, उसको देखें, और साथ ही साथ यहाँ पे आपका बोधगम्यता पैसेज वगैरह हो गया, साथ ही साथ यहाँ पे संचार कौशल सहित इंटरप्रिटेशन स्किल्ड हो गया, ये आपको देखना होगा। लॉजिकल स्किल यहाँ पे हो गया आपका, एनालिटिक इसको एनालाइज कर सकते हैं, डिसीजन मेकिंग हो गया, समस्या समाधान हो गया, और साथ ही साथ यहाँ पे सामान्य मानसिक उपयोगिता, ये सारी चीजों को आप यहाँ पे देख सकते हैं। और यहाँ पे आधारभूत कुछ स्ट्रक्चर नंबर सिस्टम से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं डीआई से, तो ये सारी चीजें आप यहाँ पे देख सकते हैं। और ये इसमें लिखा है कि टेंथ लेवल का, लेकिन थोड़ा सा आपको लेवल बढ़ाने की जरूरत है, ट्वेल्थ तक का ये सारी चीजें यहाँ पे पूछ सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं चार्ट का ग्राफ हो गया, तालिका हो गया, ये सारी चीजें आप जो है टेंथ लेवल तक कर सकते हैं, लेकिन इसका लेवल आप थोड़ा सा अच्छे से रखें और इसका जो है आप प्रयास करते रहें। जितना ज्यादा आप प्रयास करेंगे उतना आपका जो है यहाँ पे ये सारी चीजें आपको बेनिफिट देंगे, ठीक है। और साथ ही साथ मैं बता रहा था आपको ऑप्शनल पेपर इसमें कौन-कौन सा होता है, जो कि एक ऑप्शनल पेपर को आपको चॉइस करना होता है। दो पेपर होते हैं लेकिन सब्जेक्ट एक होता है, ठीक है। मान लीजिए कोई हिस्ट्री का करता है, हिस्ट्री का आपका पेपर दो होता है, पेपर वन, पेपर ए कह सकते हैं इसको या पेपर बी कह सकते हैं, ठीक है। इसमें क्या होता है, सोशल साइंस वालों के लिए क्या होता है, इसमें आपका इकोनॉमिक्स हो गया, जियोग्राफी हो गया, इंडियन हिस्ट्री हो गया, फिलोसफी हो गया, political science, psycho, public administration, sociology, law.
ये काफी इंपॉर्टेंट है, ये आपको पता होना चाहिए कि यूपीएससी में कौन-कौन से ऑप्शनल पेपर हैं। जो बच्चा इंजीनियरिंग से आता है उसके लिए सिविल इंजीनियरिंग, इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल, और कई सारे बच्चे डॉक्टर बनकर के भी इस एग्जाम की तैयारी करते हैं, इंजीनियर बनकर के भी इस एग्जाम की तैयारी करते हैं। जो डॉक्टर फील्ड से होगा वो मेडिकल साइंस को चॉइस करेगा। अगर आप में से कई सारे बच्चे मैथ भी लेते हैं, साइंस बैकग्राउंड के बच्चे होते हैं, तो ये आपका एग्रीकल्चर, बॉटनी, केमिस्ट्री, एंथ्रोपोलॉजी और इसमें जो है animal health and veterinary science, mathematics, statistics, physics, zoology, anthropology और जियोलॉजी, ये सारी चीजें। और यहाँ पे कॉमर्स के लिए भी है, कॉमर्स एंड मैनेजमेंट के लिए, कॉमर्स एंड अकाउंट्स, ठीक है। लैंग्वेज वाले भी यहाँ पे मेंस के आ, उसमें ले सकते हैं, आसामी है, बंगाली है, बोडो, तेलुगु, गुजराती, हिंदी, कन्नड़ा, ये सारी चीजें यहाँ पे लैंग्वेज पेपर के रूप में यहाँ पे इसको कर सकते हैं, ठीक है। ये सारी चीजें इसमें यहाँ पे इंक्लूड है। साथ ही साथ आगे बढ़े तो कौन-कौन सी बुक हमें पढ़नी चाहिए, कौन-कौन सी बुक हमें जो है पढ़नी चाहिए हिस्ट्री के लिए, बेसिक कंप्लीट करने के लिए। बेसिक कंप्लीट करने के लिए सबसे पहले आपको हिस्ट्री पढ़ना है। हिस्ट्री के साथ साथ एडवांस बुक आपको कौन-कौन सी पढ़नी है। एशियंट के लिए आप पढ़ें आर एस शर्मा की बुक, मिडाइवल के लिए आप पढ़ेंगे हिंदी और इंग्लिश में दोनों में मिलेगा, सतीश चंद्रा हो गया। और आपका मॉडर्न हिस्ट्री में बिपिन चंद्रा के साथ साथ स्पेक्ट्रम बुक भी आती है, आप उसको भी यूज कर सकते हैं, ठीक है। और साथ ही साथ इंडिया आफ्टर नेहरू गांधी है ना, रामचंद्र गुहा करके बुक आती है, आप उसको भी यूज कर सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे national culture of India S Abid Hussain की बुक आती है, उसको आप देख सकते हैं। और सबसे अच्छी बुक होती है आर्ट एंड कल्चर के लिए तमिलनाडु बोर्ड की। इसके अलावा नितिन सिंघानिया भी है जो आप लोग पढ़ते हैं, लेकिन तमिलनाडु की बुक छोटी सी पतली सी मिल जाएगी इलेवन ट्वेल्थ क्लास की, कम पेज के होंगे, उसमें काफी सारे जो सब्जेक्ट है वो शामिल हो जाएँगे, ठीक है। वर्ल्ड हिस्ट्री हो गया, ट्वेल्थ क्लास की एनसीईआरटी और इग्नू से इसको आप कवर अप कर सकते हैं, ठीक है। साथ ही साथ आप ज्योग्राफी के लिए आप कौन-कौन सी बुक पढ़ सकते हैं, ठीक है, ठीक है। ज्योग्राफी के लिए आप क्या पढ़ेंगे, तो ज्योग्राफी के लिए आप सविंदर, सविंदर सिंह भी पढ़ सकते हैं, लेकिन आपको अगर कवर अप करना है अच्छे तरीके से तो इलेवेंथ और ट्वेल्थ के एनसीईआरटी से भी इसको आप कवर कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए आप सविंदर सिंह भी पढ़ सकते हैं, ठीक है। योजना मैगजीन पढ़ सकते हैं। और सबसे अच्छा क्या है, ज्योग्राफी यू एंड ठीक है, ज्योग्राफी एंड यू, ये बुक आती है, काफी अच्छी आती है, मेंस में इससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक है, आप इसको मंथली आप इसको भी पढ़ सकते हैं और इसमें जो है करंट बेस पर क्वेश्चन पूछे जाते हैं, दो से तीन क्वेश्चन यहाँ से देखने को मिलते हैं। डाउन टू अर्थ, ये हर एक एग्जाम में डाउन टू अर्थ से आप देखेंगे तो ये दोनों जो मैगजीन है मेंस के लिए काफी महत्वपूर्ण है। ऐसे में भी काफी क्वेश्चन आपको यहाँ से लिखने के लिए मिल सकते हैं, पढ़ने के लिए मिल सकते हैं, काफी थॉट्स आपके यहाँ पे डेवलप होंगे। ठीक है, योजना है, आप योजना को यहाँ पे देख सकते हैं। ठीक है, और magazine geography and you magazine मैंने बताया, फिजिकल ज्योग्राफी सविंदर सिंह बताया, और ऑक्सफोर्ड स्कूल एथलीट्स जो है ऑक्सफोर्ड पब्लिकेशन के द्वारा ये सारी चीजें आप इसको देख सकते हैं। और साथ ही साथ जो बजट आता है, इंडियन ईयर बुक आता है 2024 की, आप, आप सभी 2024 के लिए एग्जाम की तैयारी करते हैं, उसको आप देख सकते हैं। और इकोनॉमिक सर्वे का जो पार्ट्स है, रिसोर्सेस की जो संसाधन का पार्ट्स है, आप उसको भी देख सकते हैं, जो कि एग्जाम के लिए काफी महत्वपूर्ण है। ठीक है, ये सारी चीजें आपको पता होना चाहिए। और आप इस एग्जाम को हमारे मेंटरशिप यूट्यूब चैनल से भी तैयारी कर सकते हैं, क्योंकि ये सारी चीजें आपको यहाँ पे एक जगह पे मिल जाएगा। यहाँ पे जितने भी टीचर हैं स्किल्ड है, काफी अनुभवी टीचर है और आपको काफी सहायता करेंगे ये सारे सब्जेक्ट को कवर कराने में। इंडियन सोसाइटी के लिए आप क्या करें, काफी लोगों को दिक्कत होती है इंडियन सोसाइटी में। इंडियन सोसाइटी के लिए सबसे अच्छा बेहतर ऑप्शन होता है एनसीईआरटी इलेवेंथ और ट्वेल्थ की। इलेवेंथ और ट्वेल्थ के एनसीईआरटी के द्वारा ये आपका सारा यहाँ पे कवर अप हो जाएगा। साथ ही साथ जो इंडियन एयर बुक आती है, पूरी बुक पढ़ने की जरूरत नहीं होती है, कुछ पार्ट्स होते हैं ना, उसको पढ़ने की जरूरत होती है। तो इंडियन एयर बुक का जब 2024 का आए तो जो वेलफेयर वाला सेक्शन हो उस सेक्शन को पढ़िए, जो जो योजना सरकार के द्वारा आई है उस योजना को आप कवर अप करिए। ठीक है, कुरुक्षेत्रा मैगजीन है और साथ ही साथ एक बुक आती है सोशल इशू के लिए, राम है ना, राम आहूजा की, उसको आप पढ़ सकते हैं। इकोनॉमिक सर्वे में आप जो है इसमें सोशल सेक्टर उसको देखिए, एससी है, एसटी है, ओबीसी और वुमेन, इस वाले सेगमेंट को देखिए, काफी आपको फायदा देगा। साथ ही साथ आप गवर्नेंस और पॉलिटी के लिए कुछ बुक आपके माइंड में चल रही होगी, आप लोगों ने सुना भी होगा कि हमें लक्ष्मीकांत पढ़ेंगे, तो लक्ष्मीकांत का अब जो है ट्रेंड चेंज होता जा रहा है। मैंने आपको बताया कि अब जो यूपीएससी में क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं वो करंट के बेस पर है, तो करंट के बेस पर आप इसको कवर अप भी कर सकते हैं, लेकिन इसको जो है ध्यान में आपको रखना होगा। तो इसके लिए सबसे पहले आप एनसीईआरटी इलेवन ट्वेल्थ को पढ़िए और स्मार्ट तरीके से अगर आप तैयारी करना चाहते हैं तो कुछ वेबसाइट को भी आप यूज करिए। डब्ल्यू डब्ल्यू dot G O V dot in. आप मिनिस्ट्री के रिपोर्ट पर जाए, मिनिस्ट्री के रिपोर्ट आप पर्सनल रिपोर्ट चेक करिए। कुरुक्षेत्र मैगजीन हो गया, इंडियन एयर बुक हो गया, और यूज करने के लिए आप जो है लक्ष्मीकांत अगर थोड़ा बहुत देखना है, कुछ समझ में नहीं आ रहा है उसको आप चेक कर सकते हैं। बाकी तो हमारे हाँ इस यूट्यूब चैनल से भी आपको काफी सपोर्ट मिलेगा। और आर्टिकल वगैरह के लिए आप कंस्टिट्यूशन की बुक छोटी सी आती है, आप उसको आप देख सकते हैं, ठीक है। साथ ही साथ आपको यहाँ पे काफी इंपॉर्टेंट है सोशल जस्टिस, इलेवन ट्वेल्थ की आप उसको कवर करिए, इंडियन एयर बुक है, और Kurukshetra and magazine social issue के लिए राम अयोध्या और इकोनॉमिक सर्विस के लिए सर्वे के लिए सोशल वेलफेयर को आप इसको कवर अप कर सकते हैं। साथ ही साथ इंपॉर्टेंट है इंटरनेशनल रिलेशन, अंतरराष्ट्रीय संबंध। हर एक एग्जाम में, यूपीएससी के एग्जाम में आप 2023 का प्री का पेपर उठा करके देखेंगे तो इंटरनेशनल रिलेशन के लिए वर्ल्ड फोकस मैगजीन है ना, आपने सुना होगा, पढ़ा भी होगा, देखा भी होगा, लेकिन वर्ल्ड फोकस जो मैगजीन है वो काफी इंपॉर्टेंट है। अगर इंटरनेशनल रिलेशन आपको कवर अप करना है तो एक मैगजीन है, आप अच्छे से इसको आप कवर कर लें, काफी आपको ये हेल्प भी करेगा। करंट अफेयर करें, द हिंदू हो गया, इंडियन एक्सप्रेस हो गया, ये सारी चीजें कवर करें। साथ ही साथ मैगजीन आपका यहाँ पे हो गया, अगर पढ़ना चाहते हैं तो और भी मैगजीन होता है, आप उसको यूज करते होंगे। एनुअल रिपोर्ट हो गया मिनिस्ट्री का, एक्सटर्नल अफेयर का, और इसमें सबसे ज्यादा जो इको स्पेशल है आपका वर्ल्ड बैंक हो गया, ब्रिक्स हो गया, यूएनए हो गया, ये सारी चीजों को देखें। और साथ ही साथ जो नेबरहुड पॉलिसी है, नेबरहुड पॉलिसी को भी आप लोग जो है ध्यान में रखिएगा, है ना। हमारे संबंध पड़ोसियों के साथ कैसा है, है ना, नेपाल, पाकिस्तान, बांग्लादेश, श्रीलंका, इनके संबंध को भी हमें पढ़ने की जरूरत है। क्या समझौते हुए हैं हमारे और नेपाल के बीच में, है ना, श्रीलंका के साथ कैसे संबंध है, क्या-क्या समझौते हो रहे हैं, है ना, बांग्लादेश के साथ मैत्री संधि, ये सारी चीजों को आपको यहाँ पे अपडेट रहने की आवश्यकता है, ठीक है। साथ ही आप यहाँ पे मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स को वेबसाइट को भी आप यहाँ पे देखिएगा, ठीक है। साथ ही साथ आगे बढ़ते हैं तो इकोनॉमिक के लिए आप सबसे पहले अपने आप को बेसिक कॉन्सेप्ट इसमें क्लियर करिए और एनसीईआरटी पढ़िए इलेवेंथ का, और ट्वेल्थ में कुछ जो टॉपिक है, बैंकिंग हो गया, ठीक है, आरबीआई का कुछ पार्ट्स हो गया उसको, और जो आपका नेशनल इनकम है, नेशनल इनकम नेशनल इनकम का पार्ट्स आप यहाँ पे देख लीजिएगा। ये सारे कुछ पार्ट्स आप ट्वेल्थ के सेगमेंट के आप ट्वेल्थ की बुक से ट्वेल्थ एंड एनसीईआरटी के पार्ट्स को आप यहाँ पे देख सकते हैं। और यहाँ पे इंडियन इकोनॉमिक्स के लिए जो बच्चे हिंदी से पढ़ते हैं, रमेश सिंह ही पढ़ते हैं आप में से कई लोग। और सबसे बढ़िया अगर आप इंग्लिश में थोड़ा सा कंफर्टेबल हो तो उमा कपिला, जो कि ठीक है, जो कि उमा कपिला आपके लिए काफी बेहतरीन है। ठीक है, इंडियन एयर बुक है, इकोनॉमिक सर्वे है, योजना है और नीति आयोग की रिपोर्ट स्ट्रेटजी 75 करके आती है, प्रत्येक साल आप उसको देखिएगा। और बजट में एग्रीकल्चर का पार्ट जो आता है आप उसको ध्यान में रखिएगा और बजट आप जो है इंडियन बजट डॉट कॉम से भी डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, साइंस टेक के लिए आप द हिंदू वगैरह आप यूज करते ही हैं, न्यूज़पेपर पढ़ते हैं, आप उसको कवर कर सकते हैं। और आइडियाज वेबसाइट यानी कि डिफेंस एंड फॉरेन रिलेशन का आप यहाँ पे उसको देख सकते हैं। इन्वायरमेंट के लिए आप ministry of environment and forest को देखिए, साथ साथ जो अपडेट रहती है ना, अपडेट अपने आप को रखिए। और इसके लिए आप जो है एडवांस बुक पढ़ेंगे तो इराक बरूचा, इराक बरूचा के बुक आती है, वो अपडेट वर्जन आप लेकर के उसको कवर कर सकते हैं। ठीक है, इंडियन एयर बुक आप जो है इसमें लेंगे तो फॉरेस्ट वाला पार्ट आप देखेंगे तो कवर आपका यहाँ पे हो जाएगा करंट अफेयर से। डिजास्टर मैनेजमेंट के लिए ठीक है ट्वेल्थ क्लास की बुक आती है, आप उसको देख सकते हैं। नहीं तो अगर केस स्टडी आपको देखना है तो डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी वाले साइट पे जाकर के आप उसको देख सकते हैं। इंटरनल सिक्योरिटी के लिए आप डब्ल्यू डब्ल्यू हाँ governance G O V dot in पर आप इसको देखिए, करंट अफेयर पढ़ते रहिए, इंटरनल सिक्योरिटी के कई पार्ट आप यहाँ पे समझ में आ जाएगा। और सोशल जस्टिस एंड लो वाले सेक्शन में इंडियन एयर बुक में आप इसको देखिए, गवर्नेंस इशू जो है, फंडामेंटल राइट, ये सारी चीजें आप यहाँ पे मिल जाएगी। और बुक ऑफ डिफेंस स्ट्रेटजी अगर आप वेबसाइट पर सर्च मारेंगे तो ये आपको मिल जाएगा। और यहाँ पे होम मिनिस्ट्री एनुअल रिपोर्ट भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। ये सारी चीजें आप सभी के लिए, आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। एनसीईआरटी आप में से कई सारे कंफ्यूजन करते हैं कि सर पढ़ें या ना पढ़ें, तो एनसीईआरटी आपको पढ़ना है अपने बेस को मजबूत करने के लिए, अपने आप को डेवलप करने के लिए। ठीक है, पॉलिटी का पढ़ लीजिए अगर आपका बेसिक ठीक ठाक है, कंप्लीट है तो। हिस्ट्री का आप सिक्स से लेकर के ट्वेल्थ तक पढ़ लीजिए, ज्योग्राफी का सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक पढ़ लीजिए, फायदा करेगा। और साइंस का नाइन्थ से टेंथ तक और ट्वेल्थ क्लास तक, ठीक है, ट्वेल्थ क्लास का आपको जो है बायो का, बायो का यूनिट वन, बायो का यूनिट वन जिसमें पाँच चैप्टर है, आप उसको कवर अप कर सकते हैं। इकोनॉमिक का इलेवन का और इसमें ट्वेल्थ का कुछ पार्ट्स को, कम से कम मैं तो यही कहूँगा कि अगर आप यूपीएससी की तैयारी करते हैं तो जितना ज्यादा आप एनसीईआरटी को पढ़ेंगे हर टाइम आपको कुछ ना कुछ नया सीखने को मिलेगा। ठीक है, दस से बारह टाइम्स भी इसको आप करें तो आपके लिए कम है, तो इसको भी आप तैयार कर सकते हैं। ठीक है, ठीक है, तो ये सारी चीजें हैं। न्यूज़पेपर मैंने आपको बता ही दिया है, ठीक है। नोट्स, ये सारी चीजें जो है आपको की पॉइंट में मेंशन करना है। एक्स्ट्रा आपको ज्यादा लिखने की जरूरत नहीं है, की पॉइंट में लिखिए और डायग्राम बना करके लिखिए, जो कि आपको प्री के एग्जाम के टाइम पे काफी बेनिफिट दे। ठीक है, यूपीएससी एग्जाम को तैयारी करने के लिए मैंने बताया कि ट्वेल्थ के बाद आप कौन-कौन से सब्जेक्ट से, कौन-कौन से बुक से और कैसे तैयारी कर सकते हैं। ठीक है, इसके लिए क्या रखें, आपको याद होना चाहिए सबसे पहले सिलेबस। ठीक है, जाते जाते मैं कुछ बातों को बता जा रहा हूं ताकि आपको पता हो। यूपीएससी का सिलेबस आप रखें, सिविल सर्विस का सिलेबस अपने पास रखें, पीवाईक्यू, पीवाईक्यू आपका प्री का, यानी कि लास्ट ईयर का क्वेश्चन पेपर प्री का और मेंस का, कब से कब, तो आपका 2013 से लेकर के 2030 तक तो होना चाहिए, प्री और मेंस दोनों का। ठीक है, और एनसीईआरटी बेसिक को कंप्लीट करने के लिए आप किसी भी एग्जाम को क्वालिफाई करने के लिए इन तीन चीजों को फॉलो कर सकते हैं। ठीक है, आज का सेशन हम यहीं पे समाप्त करते हैं। इफ एनी कोई डाउट हो तो आप अपने डाउट कमेंट में लिख दें। ठीक है, फिर मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much, bye bye, take care, जय हिंद।